मुझार दोस्तों नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज वहां के पुजारी जी से बात की कि आपका बताव पर लिए कितना पुरांस मंदिर गूए और न या कौन सी माताच चीए हर्सित माता ऐस तो इंदा जए राजया चानद बनाएंगे एक आधसब्स जानद के बनांगे बनागे गए पर पर यही था कि हर्षित माता नों लोग खुशी रहे हैं कि अध्युक्षित के दन्य वादी अध्युक्षित माता को समर्पित है कुछ अभिलेकों में हर्षित माता को हर्षित माता भी का गया है उन्हें हर्ष वुल्लास की देवी माना जाता है और यह पता होने पर कौन होगा जो इस मंदिर के दर्शन करे भिना लोटे मंच के चार और परिक्रमा की मेरी द्रश्टी पाश्चानी वित्तियों पर सूर्यमुकी पुष्पों की नकाशी पर पड़ी और यह पुष्प वित्तियों पर बनी प्रतिभाओं की सोबा में विर्द्धी कर रहे थे दोस्तों यह स्तल राइस्तान के यसस्वी एव गौरफ शाली अतीत का जीता जाकता उदारन था बावडी जो भारत की सबसे सुन्दर बावडी है उसको देखा जो पूह कितनी है पसाइब तेरा सो सीड़ी है और राजस्तानी नहीं पूरे है उत्तरभाद के सबसे बड़ी और सबसे चोड़ी बावडी है जो कि चोहान वंची दे राजे चंद्र और चान उन्होंने बनवाई इसके आपड़ी अब यह क्यों बनाए गई बावडी कहीं बनाए जा सकती यह बावडी यह इसले बनाए गई यह दो नदी के बीच में अच जैसे बड़सात आएगी वैसे वैसे पानी के लबड़कर एक लेवल दो लेवल और ती लेवल अपरा जाएगा तो फूराव दक्षिन और यह परश्चिम को जिस्ता आप देखरों देखरों अर्ट्री नवी शेताब दीक है यह सोली शेताब से ने अठर शेतादी के भी यह अभी टॉप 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 टॉटम है इसकी साड़े उनिस मिटर और अभी पानी के नीचे आठटी आपके लेगा जानी जाती है बावडी बल्कि अपनी अर्ट एनार्टी और चोटर जगे के नावा आवा निरी तो आवानिरी से मायना हिले गाया गया कि चान नीर आत इसको काम में लिया जाता था मुझे शर्ठान में गवर्मेंट जो प्रासा ही इसको बेबन कर दिया अब यहां फिल्मों की शुटिंगी होती है और फर्मिशन चाहिए कई हिंदी फिल्मों के बात करें तो भूल बले का अमेशा पटल का डासिक फिल्मा गया था इसके जाते हैं धड़क सिर्देव की बेटी इस फ़स्टी फिल्म थी अच्छे वो भी फिल्म आई गए थी तो कई हिंदी फिल्मों के अलावा यह अंग्रेजी फिल्मों की शुटिंगी इसके बाद ही है और जितने हिंदुस्तानी निया ता उससे खें जादा विजेसी आता कि इसकी जो लंबाई और इसकी चोड़ाएं बराबर है इतनी खुक्सवत बादी पूर्ण वर्ड में आलाएं वर्ड देखा नहीं है तो जैसी इसे वाई चलेगी पारी के च्छंपर गाने को एठी है थंदक रहती है हुआ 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 दोस्तों आभानेरी चांद बावगरी जाने के लिए लगबग आपको जैपूर से 95 किलोमेटर की दूरी तया करनी पड़ेगी तो सबसे पहले हम जैपूर से बस्सी और उसके बाद बस्सी से दौसा दौसा से सिकंद्रा सिकंद्रा से लेफ्ट में हम टरन लेंगे तो इस्तान बाड़ी इस्तान पर पहुंच सकते हैं यह इस्तान जैपूर आगरा नैशनल हाईवे 21 पर इस्तित है और रायस्तान में आपको ऐसी जगे दिखाता रहूंगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा धन्यवाद दोस्तों डूरा ढोरा रायस्तान टे मेंट करें दोस्तान थार्ट आयाई प्र पार उन्स करें केंट